जो सोलहवां मैच खेला जाएगा उनके बारे में। सारे ओडीआई का मैच जो है पंद्रहवा ओडीआई खेल चुका है, अब सोलहवां ओडीआई खेला जाएगा उनके बारे में। ये खेला जाएगा New Zealand versus Afghanistan. New Zealand versus Afghanistan का पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, क्या बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच, किस कंडीशन में अपने टीम में रखना चाहिए और किस कंडीशन में किसे ड्रॉप करना चाहिए, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। वीडियो बिना स्किप किए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। यहाँ पर आ जाते हैं सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन से। विकेट कीपर सेक्शन से है डेन वेकॉक, जो कि अच्छा बैट्समैन की दृष्टि से अच्छा है। सिलेक्शन परसेंट थोड़ा हाई है, लेकिन ठीक ठाक प्रदर्शन करने का इनसे उम्मीद लगा सकते हैं। देखिए दूसरी में लेथन दास का लाइनअप में तो नाम शामिल नहीं है, फिर भी इनके बारे में बता देता हूं क्योंकि ये डर्म कार्ड प्लेयर के रूप में शामिल होगा। ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम में अच्छे खासा रहेगा। आर गावस्कर ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं, अच्छे खासे बैट्समैन है। इफात अली के इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, अठारह परसेंट हुआ है, अच्छे खासा बैटिंग करते हैं। मैं चारों को चारों विकेट कीपर क्यों बताए हैं, क्योंकि मैं टेलीग्राम पर एक्टिव नहीं रहता हूं। उससे पहले मैं बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। ये जो पिच रिपोर्ट है ये बैटिंग पिच है। यहाँ पर गुड फॉर पेसर को एवरेज मिलता है। यहाँ पर एवरेज स्कोर, यहाँ पर एवरेज स्कोर दो सौ तैंतीस के आसपास बनेगा। ये वेन्यू जो है महाचंद्र स्टेडियम जो है चेन्नई में खेला जाएगा। चेन्नई का स्टेडियम की बात करें तो यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर साढ़े तीन सौ बन सकता है, लो स्कोर उनहत्तर पर ऑल आउट हो चुका है। यहाँ पर कुल मिलाकर दोनों हेड टू हेड मुकाबले कितने खेले हैं, यहाँ पर दोनों टीम आपस में दो मुकाबले खेले हैं, दोनों का दोनों जो है वो न्यूजीलैंड जीते हैं। इस कंडीशन में आप कह सकते हैं कि अफगानिस्तान से स्ट्रॉन्ग न्यूजीलैंड है, लेकिन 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 अफगानिस्तान का बल्लेबाज और बॉलर भी कम नहीं है। दो मैच जीता है, लेकिन विनिंग करने का चांस अफगानिस्तान का चालीस परसेंट है और न्यूजीलैंड का साठ परसेंट है। स्ट्रॉन्ग टीम तो न्यूजीलैंड है। जब न्यूजीलैंड पहले बैटिंग करेगा तो यहाँ पर तीन सौ प्लस बन सकता है।
जब अफगानिस्तान बैटिंग करेगा यहाँ पर ढाई सौ तक बन सकता है। और यहाँ पर देखिए जब चेस्ट किया है दो मैच, अफगानिस्तान ऑल आउट हुआ है और न्यूजीलैंड चेस्ट किया है दो से तीन विकेट ही गिरने दिया है। इस कंडीशन में आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं और जान सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट बैटिंग पिच और बैलेंस पिच है। मेरे हिसाब से बैटिंग और बैलेंस पिच है। अब चलिए बात कर लेते हैं बैट्समैन सेक्शन में। बैट्समैन सेक्शन में डिमेटन ठीक ठाक रहेगा प्रदर्शन, क्योंकि अच्छे खासे प्रदर्शन कर रहा है। जार्डियन का खास प्रदर्शन कर नहीं रहा है, दो नंबर में बैटिंग कर रहा है। हैचटन ठीक ठाक रिकॉर्ड करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। यहाँ पर आर सन ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। Josh Philippe part time bowling कर रहा है, इसलिए इसे सिलेक्शन ड्रम कार्ड प्लेयर के रूप में रहने वाला है। यहाँ पर देखिए मैं सारा का सारा अभी भी बता देता हूँ इतने प्लेयर के बारे में मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मैं टेलीग्राम पर जो है टीम नहीं दे पा रहा हूँ यहाँ पर, इसलिए डिनवे से टीम अगर कैप्टनसी और इन दोनों विकेट कीपर को रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। ये दोनों विकेट कीपर से विकेट कीपर है। अगर आप रिक्सी विकेट कीपर के रूप में लेना चाहते हैं तो इन दोनों को ड्रॉप कर कर एंड ये ग्रैंड लीग का रिक्सी प्लेयर होगा और सिलेक्शन परसेंट कम है और सिलेक्शन परसेंट लो है तो वही प्लेयर परफॉर्म कर जाता है तो अच्छे खासा रैंक आ जाता है। आप अच्छे खासे टीम बना लेते हैं, नंबर एक रैंक में चला जाते हैं। मैं फ़िलहाल के लिए सेव जा रहा हूँ आर गावस्कर टीम में को, क्योंकि जब टॉस होगा तब जाकर मैं अपनी टीम क्रिएट करता हूँ। अभी फ़िलहाल के लिए डेमो के लिए मैं सेव टीम बनाता हूँ ताकि आप अच्छे खासे प्रॉफिट कर सके। Head to head league, small league, जो भी लीग हो आप अच्छे खासा विनिंग कर सकते हैं। यहाँ पर बैट्समैन में आइए, डिटी मैच का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, अच्छे खासा प्लेयर है। हाइड्रोजन ये टर्म कार्ड प्लेयर है, रिकॉर्ड ठीक ठाक है। आर रोशन का सिलेक्शन परसेंट कम है, ठीक ठाक प्रदर्शन तीन नंबर में बैटिंग करने आएगा। एम सेवन का नाम है, ये थोड़ा नीचे आएगा, सिलेक्शन परसेंट कम है। J Phillips part time bowling करता है, वार्निंग ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। कभी भी अच्छे स्कोर कर करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। चलिए इसलिए मैं यहाँ पर बैट्समैन सेक्शन में ज़्यादा तो बैट्समैन नहीं लूँगा। यहाँ पर एक बैट्समैन लिया हूँ और एक बैट्समैन लेने के बाद दो बैट्समैन लिया हूँ। चलिए ऑलराउंडर सेक्शन में बात कर लेते हैं। भाई ऑलराउंडर सेक्शन में किसे रखूँ किसे नहीं, यहाँ पर भी सारा का सारा ऑलराउंडर है। मिथल स्टार हालांकि यहाँ पीछे पेसर को सपोर्ट कर रहा है, फिर भी यहाँ पर स्पिनर का ऑलराउंडर में है तो स्पिनर का ही अपने टीम में शामिल करना है। एम नबी ठीक ठाक प्रदर्शन, रविंद्र जडेजा और मैं जन चौकी चारों के चारों ऑलराउंडर है। अगर आप इसे नहीं लेना चाहते हैं, इसे आप नहीं लेना चाहते हैं तो इस कंडीशन में आप आइए यहाँ पर बॉलर सेक्शन में। बॉलर सेक्शन में ट्रेंट बॉल ठीक ठाक रहेगा, एम डी एफ्रियो रहमान ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा, डेमियन ठीक ठाक प्रदर्शन करने की उम्मीद इनसे लगा सकते हैं, लूपी फैशन ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा, एन यू लक ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। अच्छे खासे अच्छे खासे बॉलर है। अब इसे लेने के बाद देखिए टी साउथ अच्छे बॉलर है, सिलेक्शन परसेंट भी कम है और मुजफ्फर रहमान का सिलेक्शन परसेंट हाई हो गया। यहाँ पर राशिद खान ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए छः बॉलर हो गया, ये ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम हो गया। आप लोग ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम अभी नहीं बनाइएगा, वो टॉस होने के बाद आप लोग ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाइएगा। यहाँ पर देखिए मैं नया इम्पोर्टेंट प्लेयर के रूप में लेने वाले हूँ लोगी फॉर्मेशन, जो कि अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा और अच्छे खासे बैट्समैन है। यहाँ पर एमरियन ट्रेंट बॉल राशिद खान, ये सबको मैं लिया हूँ, चार बॉलर लिया हूँ अभी। यहाँ पर मैं आर मिथल स्टार को तीन ऑलराउंडर लिया हूँ। अब बैट्समैन सेक्शन में मुझे कौन आठ तीन का कॉम्बिनेशन बन गया है। मुझे आठ तीन का कॉम्बिनेशन नहीं चाहिए, मुझे चाहिए जो है सात चार का कॉम्बिनेशन। मुझे सात चार का कॉम्बिनेशन है तो एक बैट्समैन इसे ड्रॉप कर कर आर सेना को या एड्रन को लिया हूँ। सात चार का मैंने कॉम्बिनेशन बनाया हूँ। नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर कैप्टनसी और वॉइस कैप्टनसी के बात कर लेते हैं। यहाँ पर जो है कैप्टन और वाइस कैप्टन इग्नोर करके जाएगा, कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी बहुत कम लोग देगा, तो आप अपने टीम में उसे कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे दें। देखिए सेफ कैप्टन रहेगा, एम रन ठीक ठाक रहेगा, थोड़ा रिक्सी ग्रैंड लीग का कैप्टन होगा और वाइस कैप्टन के रूप में राशिद खान ठीक ठाक रहेगा। अगर वाइस कैप्टन आप राशिद खान का नहीं देना चाहते हैं तो एम नबी को वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। खास तो प्रदर्शन नहीं करता है, लेकिन बॉलर काफ़ी अच्छे हैं, बैट्समैन काफ़ी अच्छे हैं।
इसे नहीं करना। अगर आप सेफ कैप्टन देना चाहते हैं तो एम स्टार को दे सकते हैं। मैं कैप्टन सेव नहीं, थोड़ा रिक्सी कैप्टन देना चाहता हूं तो डिनवे कोक को आप वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि कैप्टन जो है डिनवे कोक को अट्ठाईस परसेंट है, वाइस कैप्टन जो है डिनवे कोक को छः परसेंट है। मैंने कैप्टन एवर्टन को दिया हूँ, वाइस कैप्टन जो है ए प्रेजेंट को दिया हूँ। सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। देखिए मैंने सेव टीम किया हूँ। सेव टीम करने के बाद मेरा टीम का परव्यू देखिए इस तरह से रहेगा। फिलहाल के लिए इस तरह से रहेगा। टॉस होने के बाद कोई भी प्लेयर चेंज होगा मैं अपने हिसाब से चेंज कर लूँगा, और जिस जिस प्लेयर के बारे में बताया हूँ आप अपने हिसाब से चेंज कर लीजिएगा। ये मेगा ग्रैंड लीग का टीम हुआ। टॉस होने के बाद ग्रैंड लीग का मैं रिक्सी टीम बनाता हूँ। मेरी टीम से आप खेलोगे तो या डूब सकता है या तो आ सकता है। अगर आप सेफ टीम बनाना चाहोगे, जिन जिन प्लेयर के बारे में बताया हूँ उसे अपनी टीम में ज़रूर शामिल कीजिएगा, आप अच्छे खासे प्रॉफिट कीजिएगा। आज का वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।